नहीं नहीं, आज नहीं होगी, आज नहीं है, बाहर दूसरी जो कंट्री है ना उधर आज है, बाकी कल होगी।
दोस्तों, वैसे तो हिंदुस्तान में रहने वाला हर इंसान हिंदुस्तानी है, लेकिन आज भी हमारा देश अलग-अलग संप्रदायों, जातियों और समाज में बटा है। हर समाज और संप्रदायों के लोगों ने इस देश के लिए अपने खून का एक-एक कतरा बहा दिया ताकि हमारा ये देश बना रहे। भारत में ही कुछ समाज ऐसे हैं जिनसे दुश्मनी लेने पर हर ताकतवर से ताकतवर इंसान घबरा जाता है। ऐसे ही एक समाज की आज हम बात करने जा रहे हैं जिसे हम सब बिश्नोई समाज के नाम से जानते हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि बिश्नोई शब्द की उत्पत्ति 20 और नोई से हुई है। स्थानीय भाषा में 20 का अर्थ 20 और नोई का अर्थ 9 होता है। दोनों का योग करने पर योग 29 होता है। उस समय के गुरु जम्बेश्वर ने अपने अनुयायियों को 29 नियमों की आचार संहिता प्रदान की थी। इन नियमों का पालन करके मनुष्य सरलता से परमात्मा की प्राप्ति कर सकता है, जिसका ये समुदाय पालन करता है। इसी कारण इस समुदाय का नाम बिश्नोई पड़ा है। बिश्नोई धर्म की बोली में एक कहावत बहुत प्रचलित है और वो कहावत ये है, 29 धर्म की आखड़ी हृदय धरियो जो जम्भोजी कृपा करी, नाम बिश्नोई होए। जो लोग गुरु जम्भेश्वर के 29 नियमों का हृदय से पालन करते हैं वो लोग बिश्नोई कहलाते हैं। चलिए दोस्तों, अब बिश्नोई समाज की वीर गाथा के बारे में जानते हैं। दोस्तों, ये बात है करीब 14वीं शताब्दी की, जब अंग्रेजों ने भारत पर पूरी तरह से कब्जा कर लिया था और हमारा धर्म पूरी तरह से पिछड़ता जा रहा था। लोग अंग्रेजों को देखकर वेस्टर्न कल्चर की ओर प्रभावित हो रहे थे। ऊपर से अंग्रेज अधिकारियों ने भारत के उन हिस्सों पर कुछ लड़कियां खुली छोड़ दी थी जहां पर धार्मिक गतिविधियां ज्यादा होती थी। उन जगहों पर ये गोरी अंग्रेजनें वेस्टर्न ड्रेसेस को पहनकर गलियों में घूमती थी और भारतीय पुरुषों को लुभाती थी, उनके मन को भटकाती थी और उनसे संभोग जैसी प्रक्रिया करके उनके धर्म और चरित्र को नष्ट करती थी। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि इन लड़कियों का मुख्य काम हिंदू मुस्लिमों के बीच एक दरार पैदा करना था। धर्म को गिरते हुए देखकर उस समय के एक प्रसिद्ध संत गुरु जम्भेश्वर ने साल 1485 में बिश्नोई धर्म की स्थापना की थी। बता दें कि गुरु जम्भेश्वर को जम्भोजी के नाम से भी जाना जाता है। बिश्नोई समाज के बारे में एक बात और कही जाती है कि बिश्नोई शब्द वैष्णवी शब्द से निकला है, जिसका मतलब है विष्णु से जुड़ा या विष्णु का उपासक, इसलिए भी इन्हें बिश्नोई कहा जाता है। बिश्नोई समाज की शुरुआत राजस्थान के सूखे पहाड़ी इलाकों से हुई थी, जहां पर पानी की बहुत किल्लत थी और पानी की किल्लत होने की वजह से खाने की खेती और रोजमर्रा के कामों की भी दिक्कत होती थी। बिश्नोई समाज का मानना था कि इस प्रकृति को आप जितना संभाल कर और सहेज कर रखेंगे, आगे चलकर ये प्रकृति आपको उतना ही अच्छा फल देगी।
जिस कारण बिश्नोई समाज के लोग प्रकृति की हर चीज को अपने परिवार का हिस्सा मानते हैं। पेड़ पौधे, जानवर, पक्षी, यहाँ तक कि कहते हैं कि जब बिश्नोई समाज के लोग अपने खेतों में फसल काटने के लिए जाते हैं तो पहले धरती माँ को प्रणाम करके फसलों से माफी मांगते हैं और फिर उन्हें काटते हैं। बिश्नोई समाज के लोगों के बारे में इतिहास में आपको कई सारी चीजें सुनने को मिल जाएंगी, जैसे कि समाज के लोग बहुत ही अच्छे दोस्त होते हैं। एक बार ये दोस्ती कर लें तो फिर आजीवन उसे निभाते हैं, चाहे भले दोस्ती की कीमत इन्हें अपनी जान देकर ही क्यों ना चुकानी पड़े। शुरुआत में जब बिश्नोई समाज की स्थापना हुई तो इस समाज में राजपूत, जाट और बनिया जाति के लोग थे और उस समय ये बिश्नोई समाज सिर्फ राजस्थान के रेतीले क्षेत्रों में था। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया वैसे वैसे इस समाज से लोग जुड़ते गए, क्योंकि बिश्नोई समाज को उस समय सबसे ताकतवर समाज माना जाता था। ये समाज एक ऐसा समाज था जिसमें निष्पक्ष इंसान था। ये लोग दिल के बहुत साफ और ईमानदार थे, जो जरूरतमंद लोगों की मदद करते थे। ये लोगों के बीच में प्यार और भाईचारे का संदेश देते थे। लेकिन आपको बता दें कि ये जितने प्यारे थे उतने ही खतरनाक भी थे। बिश्नोई समाज हमेशा से लोगों के इंसाफ के लिए खड़ा रहा है, चाहे फिर किसी को उसका हक दिलाना हो या फिर इनके समाज के इंसान के साथ कुछ गलत हो रहा हो, बिश्नोई समाज हमेशा से अपने समाज के साथ खड़ा रहता है। दोस्तों, पंद्रहवीं शताब्दी के अंत के समय की बात है जब अंग्रेजों का बोलबाला काफी हो चुका था। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना अधिकार लगभग जमा ही लिया था। उसी समय दिल्ली और राजस्थान के बॉर्डर एरिया पर एक खबर बहुत तेजी से उड़ने लगी और खबर थी कि राजस्थान के श्रमिक वर्ग के घर की औरतें और लड़कियां गायब हो रही हैं। इस बात की खबर उस समय के अंग्रेजों के सबसे बड़े अधिकारी से की गई, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। तभी कुछ लोग अपनी फरियाद लेकर बिश्नोई समाज के पास पहुंचे और उन्हें पूरी बात बताई। ये बात सुनकर बिश्नोई समाज के लोगों ने कुछ समूह बनाए और वहीं पर रहने लगे। कुछ दिनों तक तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन अचानक एक दिन देखा गया कि कुछ अंग्रेज सिपाही रात के समय एक लड़की को जबरदस्ती उठाकर ले जा रहे हैं। उसी समय बिश्नोई समाज के लोगों ने उन सिपाहियों को घेर लिया और उन्हें इतना मारा कि उनकी जान चली गई। और बिश्नोई समाज के लोगों ने इस बात का ऐलान भी किया कि अगर कोई भी अधिकारी या फिर कोई आदमी हमारी बहन बेटियों की तरफ देखेगा तो उसकी जान जानी निश्चित है। सिपाहियों की खबर पाकर अंग्रेज अधिकारी आक्रोश में आ गए और उन्होंने बिश्नोई समाज पर गोलियां चलाने का आदेश दिया। दोनों तरफ से लड़ाई हुई जिसमें कई अंग्रेज मारे गए, लेकिन इंसान और सच्चाई की इस लड़ाई को लड़ते लड़ते कुछ बिश्नोई समाज के लोगों ने भी अपनी जान गंवा दी। दोस्तों, धीरे धीरे बिश्नोई समाज बड़ा होता जा रहा था, लेकिन इस समाज में कभी भी मुखिया या फिर राजा बनने की दावेदारी नहीं हुई, क्योंकि संत जम्भेश्वर का कहना था कि कभी भी इस समाज में राजा या फिर मुखिया नहीं बनेगा, क्योंकि बिश्नोई समाज एक परिवार है और परिवार में हर व्यक्ति की वैल्यू होती है। ठीक उसी तरह इस समाज से जुड़ने वाला हर व्यक्ति वैल्यूएबल है और यही बात इस समाज की सबसे अच्छी बात है। दोस्तों, अभी तक तो हमने बात की कि ये समाज कितना भोला है, सबका साथ देने वाला है और इंसाफ दिलाने वाला है।
लेकिन अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि बिश्नोई समाज के लोग कितने खतरनाक हैं। जी हाँ दोस्तों, बिश्नोई समाज के लोग जितने ही सीधे और अच्छे हैं उतने ही टेढ़े और खतरनाक भी हैं। ये अपने दुश्मन को मारकर ही दम लेते हैं और बिश्नोई समाज के लोग किसी भी इंसान की हर गलती माफ कर सकते हैं, लेकिन अगर किसी आदमी ने इनके सामने कोई पक्षी या फिर किसी ऐसे जानवर को मार दिया जिसकी ये पूजा करते हैं तो फिर ये उस इंसान को सजा के रूप में सीधे मौत देते हैं। क्योंकि बिश्नोई समाज के लोग किसी मूर्ति पूजा पर विश्वास नहीं रखते हैं, ये लोग पर्यावरण को ही पूजते हैं और उनकी ही सेवा करते हैं। पहले के समय में ये लोग ज्यादातर जंगल और थार के रेगिस्तान के पास रहते थे, जिससे यहाँ के बच्चे जानवरों के बच्चों के साथ खेलते हुए बड़े होते थे। लेकिन अब ये समाज देश के विभिन्न हिस्सों में पाया जाता है। उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश आदि के हिस्सों में इनकी तादाद ज्यादा है, जो कि धीरे-धीरे और बढ़ रही है। दोस्तों, पहले इस समाज के बारे में इतना कोई भी नहीं जानता था, लेकिन लॉरेंस बिश्नोई की वजह से अब इस समाज को हर कोई जानता है। बता दें, बिश्नोई समाज में हिरन का बहुत महत्व है। इस समाज की महिलाएं हिरन के बच्चे को अपने सीने से लगाकर खुद अपना स्तनपान कराती हैं। बिश्नोई समाज की महिलाएं जानवरों को पालती हैं, साथ ही अपने बच्चों की तरह उनकी देखभाल करती हैं। न सिर्फ महिलाएं बल्कि समाज के पुरुष भी लावारिस और अनाथ हो चुके हिरनों के बच्चों को अपने घरों में परिवार की तरह पालते हैं। इस समाज की महिलाएं खुद को हिरनों के इन बच्चों की मां कहती हैं। हिरन के बच्चों को दूध पिलाने के बारे में कोई खास जानकारी तो प्राप्त नहीं है, लेकिन बिश्नोई समाज के बड़े बुजुर्गों से पूछने पर पता चलता है कि ये एक प्रथा है जो कि जीवन में एक बार बिश्नोई समाज की हर स्त्री को करनी ही पड़ती है और यहाँ की स्त्रियां भी इस प्रथा को खुशी-खुशी करती हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि बिश्नोई समाज का इतिहास बहुत पुराना है। साथ ही समाज ने हर समय में पर्यावरण की रक्षा के लिए अपनी जान लगा दी है। ऐसे तो इस समाज की बहुत कहानियां हैं, लेकिन एक बार जोधपुर से सटे खेजड़ली गांव में वर्ष 1736 में खेजड़ी पेड़ों की रक्षा के लिए बिश्नोई समाज के तीन सौ तिरसठ लोगों ने अपनी जान दे दी थी। उस वक्त खेजड़ली और उसके आसपास के गांव पेड़ों की हरियालियों से भरे पड़े थे। हुआ कुछ यूं कि अंग्रेजी हुकूमत के आदेश पर कुछ अंग्रेज खेजड़ली में खेजड़ी के पेड़ काटने पहुंचे। ग्रामीणों को पता चला तो उन्होंने इसका विरोध किया। उन्होंने लोगों से आग्रह किया कि वो पेड़ों को ना काटें, लेकिन वो नहीं माने। तभी खेजड़ली में रहने वाली अमृता देवी ने गुरु जम्भेश्वर महाराज की सौगंध दिलाई और पेड़ों से चिपक गई। इस पर बाकी लोग भी पेड़ों से चिपक गए। उसके बाद अंग्रेजों और बिश्नोई समाज के लोगों के बीच एक घमासान लड़ाई हुई, जिसमें करीब तीन सौ तिरसठ बिश्नोई समाज के लोग मारे गए थे। बिश्नोई समाज ने इन्हें शहीद का दर्जा दिया और इनकी याद में हर साल खेजड़ली में अमृता देवी के नाम का मेला लगता है, जिसमें केंद्र और कई राज्य सरकारें बिश्नोई समाज के जो लोग पर्यावरण के लिए अच्छा काम कर रहे हैं उनको पुरस्कार देती हैं। दोस्तों, आपको साल उन्नीस सौ अट्ठासी का ब्लैक बक केस तो याद ही होगा, जिसकी वजह से सलमान खान को जेल भी जाना पड़ा था।
उसके बाद इसी मामले की वजह से ही लॉरेंस बिश्नोई ने अपने इंटरव्यू में खुला कहा था कि वो सलमान खान को मारना चाहता है, क्योंकि सलमान खान ने जयपुर में हम साथ साथ है फिल्म की शूटिंग के दौरान एक काले हिरन का शिकार किया था, जिसकी वजह से सलमान खान को जेल भी हुई थी। हालांकि अब सलमान खान इस मामले से पूरी तरह से बरी है, लेकिन लॉरेंस बिश्नोई ने सलमान खान को जान से मारने की धमकी दी है। लॉरेंस बिश्नोई का सीधा कहना है कि या तो सलमान खान हमारे गांव जाकर एक बार माफी मांग ले, नहीं तो फिर उसे हम मार देंगे। वैसे दोस्तों, इतना सब कुछ जानने के बाद बिश्नोई समाज के बारे में आपका क्या कहना है, नीचे हमें comment करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही और वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पर सेट कर लें। धन्यवाद।